नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में हो सकता है कि आपने ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स देखे हो जहां पर यूएस दिलासा दे रहा है Australia को। यूएस यहां पर कह रहा है कि हम कभी भी China के प्रेशर में Australia को अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये जो स्टेटमेंट है ये आई है यूएसए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ब्लिंकन से। एक टाइम पे आपको याद होगा कि माइक पॉम्पेओ ये जो पद है संभालते थे, आज के समय संभालते हैं ब्लिंकन। नाउ क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ब्लिंकन अचानक से ये क्यों कहेंगे कि यूएस कभी भी Australia को अकेला नहीं छोड़ेगा अगेंस्ट China. Now reason यहाँ पे इसका बहुत ही सिंपल है। रीज़न यहाँ पर यह है कि Australia को हाल ही में धमकी मिली है China की तरफ से। Now first of all आपको समझना होगा, China को आज के समय रूल करती है सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी, ये है Chinese Communist Party. Now Chinese Communist Party के वेरियस न्यूज़पेपर हैं, कई न्यूज़पेपर हैं इनके जो सिर्फ China के लिए हैं, कई न्यूज़पेपर हैं जो इंटरनेशनल ऑडियंस के लिए है। उसमें से एक इनका जो प्रीमियर न्यूज़पेपर है ये है ग्लोबल टाइम्स। इसको कहा जाता है काफ़ी बार कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China का माउथपीस। ना सिर्फ चाइनीज़ गवर्नमेंट, इवन जो इनकी पॉलिटिकल पार्टी है उसका मेन माउथपीस है। और यहाँ पर जो एडिटर है इनका नाम यहाँ पर आप देख पाएंगे हु जिजिन। ना हु जिजिन ट्विटर पे एक्टिव है और हाल ही में इन्होंने एक बहुत ही अजीब सी स्टेटमेंट दी। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि अगर Australia वॉर के लिए तैयारी कर रहा है तो याद रखिएगा कि एक एंटी मिसाइल सिस्टम भी आपको बिल्ड करना होगा, क्योंकि यहाँ पर ये कहते हैं कि अगर Australia के सोल्जर्स ताइवान स्ट्रेट के करीब आ गए तो काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी है कि China सीधा एक Ballistic Missile मारेगा यहाँ पर Australia को। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि की relevant facilities on Australian soil in retaliation will be hit by China. Now question यहाँ पर यह आता है कि ग्लोबल टाइम्स के एडिटर यहाँ पर ये क्यों कह रहे हैं, नीचे ये कौन सा आर्टिकल है जिसको देखकर ये इतना गुस्सा हो गया और ये कह रहे हैं कि यहाँ पर China एक बार को मिसाइल से भी अटैक कर सकता है ऑन Australia. देखो, हाल ही में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ ऑस्ट्रेलियन मीडिया आउटलेट्स में। यहाँ पर Australia के जो प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, ये यहाँ पर कह रहे थे कि हमें हमेशा तैयार रहना होगा for a war with China. हुआ क्या था कि Australia में एक पॉलिटिशियन है, इन्होंने यहाँ पे रिपोर्ट सबमिट करी। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि मेरा मानना है कि भविष्य में ताइवान के इशू को लेकर Australia और चीन की वॉर हो सकती है। नाउ इस स्टेटमेंट को लेकर, इस रिपोर्ट को देखकर Australia के प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि एब्सोल्युटली राइट, बिल्कुल हमारी वॉर हो सकती है विद China और हम इसके लिए बिल्कुल रेडी रहेंगे। और इन्होंने साथ में ये भी ऐड कर दिया कि ताइवान को इशू को लेकर Australia बिल्कुल सपोर्ट करेगा ताइवान का और एक बार को अगर वॉर करनी हो तो हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। ना ये जो स्टेटमेंट है ये सुन के China बहुत गुस्सा हो गया।
क्योंकि China ये बात जानता है कि Australia क्वाड का एक मेंबर है और ऑस्ट्रेलियन नेवी का डायरेक्ट एक्सेस है यहाँ पर ताइवान स्ट्रेट में। बाय the way यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है ताइवान। ताइवान को ऑफकोर्स China मानता है कि ये China का ही पार्ट है, और ताइवान और China के बीच में यहाँ पे आपको जो है स्ट्रेट दिख रहा है ये है ताइवान स्ट्रेट। तो Australia पर बात ये कर रहा है कि कल को अगर China एक इन्वेजन करने की कोशिश करता है ताइवान की, तो ऑस्ट्रेलियन सोल्जर्स यहाँ पे मौजूद होंगे। तो इस चीज़ को लेकर यहाँ पे China के जो एडिटर हैं उन्होंने ये कहा है कि ठीक है, हम यहाँ पर मिसाइल दाग देंगे, पूरा Australia हम यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं ना। क्वेश्चन यहाँ पे आता है, क्या China जेन्युइनली ऐसा कर सकता है? क्या China के पास ऐसे मिसाइल हैं कि ये लोग इस तरीके से Australia को थ्रेटन कर सकते हैं? देखिए, टू बी ऑनेस्ट बिल्कुल हैं। मैं आपको ये बता दूं कि China के जो ओवरऑल आप अगर मिसाइल देखें तो इनके पास बहुत सारे कैपेबल मिसाइल हैं, और यहाँ पे आप अगर देखोगे मैक्सिमम इनको 11,000 की रेंज का मिसाइल चाहिए। 15,000 की रेंज का जो मिसाइल है China के पास, जिसका नाम है D F forty one, Dongfeng forty one, ये आराम से पूरे Australia और न्यूजीलैंड को कवर करता है और बहुत ही आसानी से China यहाँ पे हिट कर सकता है Australia को। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये यहाँ पे डोंगफेंग 41, डोंगफेंग 41 से यूएस भी काफ़ी हद तक चिंतित है, क्योंकि डोंगफेंग 41 की जो रेंज है ये यूएस को भी कवर करती है। उसके अलावा देखो China के पास एक 15,000 किलोमीटर की रेंज का भी मिसाइल है। ना यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ऑल राइट, सो China बहुत ही आसानी से Australia को यहाँ पे कर सकता है टारगेट, क्या भारत कर सकता है? ऑब्वियस सी बात है, Australia हमारा एक फ्रेंडली कंट्री है, हम कभी रियलिस्टिकली उन पर अटैक नहीं करेंगे, मगर क्या हमारे पास ये कैपेसिटी है? तो इसका आंसर है नहीं। शायद आपको जान के हैरानी होगी, मगर अभी के लिए जो हमारे पास मैक्सिमम रेंज का मिसाइल है अग्नि 5, इसकी रेंज बताई जाती है 5000 किलोमीटर्स। ना आप में से कुछ लोग कह सकते हैं कि इंडिया इंटेंशनली जो इसकी रेंज है ये कम बताता है, इसकी रेंज एक्चुअली हम बढ़ा के 8000 भी कर सकते हैं, मगर हम यहाँ पे जो ऑफिशियल गवर्नमेंट डेटा उसके हिसाब से चलेंगे। तो अग्नि 5 की अगर हम ऑपरेशनल रेंज देखें तो ये है 5000 किलोमीटर्स, जो Australia तक नहीं पहुंचता। तो China की तरह इंडिया Australia को एक मिसाइल से हिट नहीं कर सकता। हाँ, ये मैं आपको बता दूं कि इंडिया एक मिसाइल की तैयारी कर रहा है और उस मिसाइल का नाम है सूर्या मिसाइल। इसको अभी डेवलप किया जा रहा है। 2013 में न्यू इंडियन एक्सप्रेस ने यहाँ पे क्लेम किया था इनकी रिपोर्ट में कि इसको इंडिया डेवलप कर रहा है under the code name Agni 6, और इसकी जो रेंज है ये बताया जा रहा है कि काफ़ी होगी कि आराम से Australia को भी इंडिया आराम से कवर कर पाएगा। इसको हम टेस्ट फायर कब करेंगे अभी पता नहीं है। सूर्य, सूर्य मिसाइल अभी भी काफ़ी हद तक डेवलपमेंटल स्टेज में है बाय डीआरडीओ। ना खैर ये तो हमने बात कर ली भारत के मिसाइल्स की, मगर Australia में आज के समय क्या माहौल है China की वार्निंग के बाद।
देखो, बताया जा रहा है कि China के एडिटर ने Australia को धमकी देकर एक बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि अब आज के समय Australia की सरकार में जो इनका मीडिया है, जो इनके यहाँ थिंक टैंक्स हैं, ये सब बात कर रहे हैं दो चीज़ों के बारे में कि Australia को एक न्यूक्लियर पावर्ड कंट्री बनना होगा, एक न्यूक्लियर वेपन वाली कंट्री बनना होगा, और दूसरी बात यहाँ पर यह चल रही है कि Australia को Ballistic Missile बनाने होंगे। ना ये जो आइडिया है Australia में जो आज के समय डिस्कस किया जा रहा है, इसको लेकर ना सिर्फ China इवन यूएस काफ़ी हद तक नर्वस है, क्योंकि आप सोच कर देखिए, Australia कल को न्यूक्लियर वेपन्स तैयार कर देता है और उसके बाद ये लोग Ballistic Missile भी डेवलप कर देते हैं, तो ऐसे टाइम में Australia ना एनपीटी का सिग्नेटरी होगा ना सीटीबीटी का सिग्नेटरी होगा। यूएस के पास अब India, Pakistan, Israel, North Korea, इन सब कंट्रीज़ के अलावा अब एक और देश आ जाएगा जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं और जिसने एनपीटी और सीटीबीटी साइन नहीं करी। तो इससे ओवरऑल जो पूरा न्यूक्लियर रेजीम है इंटरनेशनली इसको चेंज करना होगा, मोस्ट प्रॉब्ली भारत को भी यहाँ पे इंक्लूड करना होगा। तो यूएस ये सब चाहता नहीं है, यूएस अभी के लिए बिल्कुल नहीं चाहता कि Australia इतना थ्रेटेंड फील करे कि ये लोग खुद के Ballistic Missile डेवलप करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि जिस टाइप का थ्रेट China से यहाँ पे आया है इनको, तो ऑस्ट्रेलियंस काफ़ी हद तक तैयार है फ्यूचर के लिए। ये ऑब्वियस सी बात है, आने वाले 20-30 साल में इस डर से नहीं जीना चाहेंगे कि, कि कभी भी China का एक मिसाइल गिर जाएगा इनकी धरती पर। Obviously they would want to prepare, और यहाँ पर प्रिपेयर करने का बेस्ट तरीका होता है डेटरेंट। China को भी एक टाइप का थ्रेट दिया जाए Australia की तरफ से। तो इसलिए हम देख रहे हैं कि हाल ही में यूएसए के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं ब्लिंकन, इन्होंने यहाँ पर Australia को आश्वासन दिया है कि डरिए मत, हम आपके साथ हैं ना। हम आपके साथ हैं, इसका मतलब सिंपली यही है कि एक बार को ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पे THAAD missile defence system, Patriot missile defence system, जो ओवरऑल हमारी डिफेंस शील्ड है उसका पार्ट बना देंगे यहाँ पे Australia को। आप लोग अपनी तरफ से कोई बड़ा स्टेप मत ले लेना। मगर यहाँ पे मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन, आपके हिसाब से क्या Australia में आज के समय जो डिस्कशन चल रहा है कि फाइनली Australia को बनना चाहिए एक न्यूक्लियर वेपन वाली कंट्री, इनको अपना जो Ballistic Missile प्रोग्राम है इसको डेवलप करना होगा, क्या Australia को ऐसा करना चाहिए या फिर इनको यहाँ पे यूएस की जो अम्ब्रेला है, जो सिक्योरिटी अम्ब्रेला है, उसके नीचे रहना चाहिए और अभी के लिए खुद के न्यूक्लियर मिसाइल डेवलप नहीं करने चाहिए? लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to know. और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी, एसएससी, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, क्लिक करो अपने एग्जाम पे, for example UPSC, CSE, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर iconic course. Plus course per month का आपको पड़ेगा 4125 का, मगर ये प्राइस पे मत कर देना। यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा 10% discount on all the courses. The prices will fall once you use the code PD10। So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.